तो चलिए इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है कि upendra kushwaha के साथ manan kumar mishra Rajya Sabha जाएंगे। देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने कल देर शाम बड़ा ऐलान की है, अपने नामों का ऐलान कर दिया गया है। चूंकि कल बड़ी बैठक बुलाई गई थी, दोनों डिप्टी सीएम, भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष दिलीप जायसवाल, सभी लोगों को दिल्ली बुला लिया गया था और दिल्ली में अमित शाह के साथ बैठक हुई है, जेपी नड्डा के साथ बैठक हुई है और कई जो बड़े नाम हैं उन पर मुहर लगा दिए गए हैं और नाम की मुहर लगते ही बड़ा ऐलान कर दिया गया है। देखिए, सूची जो है वह आपके सामने निकलकर सामने आ चुकी है। सूची में बिहार से manan kumar mishra, भारतीय जनता पार्टी ने ब्राह्मण चेहरे पर दांव खेली है। जी हाँ, वही ब्राह्मण चेहरे जिन पर एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी ने दांव खेली है। manan kumar mishra जो बार काउंसिल ऑफ इंडिया के अध्यक्ष हैं, वरीय अधिवक्ता के तौर पर जाने जाते रहे हैं, कई वर्षों तक पटना हाईकोर्ट में अधिवक्ता के रूप में वकालत किए, बाद में बिहार स्टेट काउंसिल के सदस्य निर्वाचित हुए और उसके बाद से अब देखिए एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी ने बड़ा दांव खेलते हुए manan kumar mishra को Rajya Sabha के लिए नाम का ऐलान करती है। चूंकि बीते लोकसभा चुनाव में बक्सर लोकसभा सीट से प्रबल दावेदार माने जा रहे थे, हालांकि अंतिम समय में इन्हें टिकट नहीं मिला, इन्हें भारतीय जनता पार्टी के स्टार प्रचारक के लिस्ट में शामिल किया गया। उसी समय से यह उम्मीद और कयास लगाई जा रही थी Rajya Sabha का टिकट दिया जा सकता है। हालांकि जो मुख्य रूप से चर्चा जिस बात को लेकर चल रही है वह हम आपको बता देते हैं। इस वक्त की जो खबर निकलकर सामने आ रही है उसके मुताबिक दो सीटों पर भारतीय जनता पार्टी यानी एनडीए गठबंधन की ओर से Rajya Sabha भेजे जा रहे हैं। एक सीट पर upendra kushwaha तो दूसरी सीट पर manan kumar mishra. चूंकि एक सीट जो विवेक ठाकुर के सांसद चुने जाने के बाद से, दूसरी सीट मीसा भारती के सांसद चुने जाने की वजह से, और ऐसे में अब जो मीसा भारती की सीट पर upendra kushwaha जा रहे हैं तो दूसरी ओर विवेक ठाकुर की सीट पर manan kumar mishra का नाम फाइनल किया गया है। तो देखिए जो दो नाम हैं, दोनों नाम पर मुहर लग चुकी है। आज नॉमिनेशन की तारीख है, नॉमिनेशन करेंगे आज दोनों चेहरे। और ऐसे में जो चर्चा जिस बात को लेकर चल रहा था, काफी लंबे समय से चर्चा कई नामों को लेकर चल रहा था, अंदर खाने मुकेश सहनी के नाम को लेकर चल रहा था, अंदर खाने कई बड़े नाम के चर्चे चल रहे थे। हालांकि उन सभी नामों से इतर हटकर भारतीय जनता पार्टी ने बिहार से एक बड़ा नेता का नाम चुना है। ऐसे में जो चर्चा जिस बात को लेकर चल रही थी उस पर लगभग कहीं से अलग हटकर भारतीय जनता पार्टी ने नाम का ऐलान किया है। तो देखिए जो बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही थी वह हम आपको बता रहे थे। और ऐसे में आज नॉमिनेशन की तारीख है। चूंकि आपको बता दें manan kumar mishra गोपालगंज के रहने वाले हैं और बार काउंसिल ऑफ इंडिया के अध्यक्ष हैं, मूल रूप से पिछले समय कांग्रेसी के तौर पर भी रहे। 2010 में गोपालगंज के बैकुंठपुर सीट से विधानसभा का चुनाव लड़ चुके हैं। 25 जनवरी 2014 को राजनाथ सिंह ने भारतीय जनता पार्टी में इन्हें शामिल कराया था। तो देखिए, एक एक करके जो जानकारियां हैं वह निकलनी अब शुरू हो चुकी हैं और ऐसे में manan kumar mishra को भारतीय जनता पार्टी ने तय किया है कि उन्हें Rajya Sabha भेजेगी। हालांकि अब आगे आगे देखते जाना काफी दिलचस्प होने वाला है कि आगे क्या कुछ निकल कर सामने आता है। हालांकि चर्चा जिस बात को लेकर चल रही थी कि upendra kushwaha को 4 साल के लिए कार्यकाल पर दिया जा सकता है, वह ऐसा अब कुछ नहीं है, बल्कि upendra kushwaha को मीसा भारती यानी 2 साल के कार्यकाल के लिए उन्हें भेजा जा रहा है Rajya Sabha. अब ऐसे में आगे देखते जाइए क्या कुछ निकलकर सामने आता है। तब तक के तमाम अपडेट को देखते रहने के लिए the India top देखते रहें। धन्यवाद।